नमस्कार, अरे welcome you world affairs, मैं हूं prashantdhawan। नाउ यहाँ पे आप लोग पढ़ पाएंगे, बिल्कुल ठीक लिखा है, israel ने हाल ही में यूनाइटेड नेशंस में खड़े होकर यह कह दिया कि Erdogan एक सांप की तरह है और एक सांप हमेशा सांप ही रहेगा। यहाँ पर आप देख पाओगे a snake will remain a snake. मैं आपको वैसे ये बता दूं, देखो इंडिया पाकिस्तान के रिलेशंस भी खराब रहते हैं, मगर लैंग्वेज इस स्तर की इंडिया पाकिस्तान की तरफ से भी यूज होती नहीं है यूनाइटेड नेशंस में। आप कह लो एक सर्टन लेवल का डेकोरम थोड़ा सा मेंटेन होता है, मगर israel और turkey के बीच में जो रिलेशंस हैं इतनी ज़्यादा तेजी से गिर रहे हैं ना कि अब ऐसी लैंग्वेज ओपनली यूज़ की जा रही है कि सांप हमेशा सांप रहेगा और turkey लिटरली एक सांप की ही तरह israel को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ना यहाँ पर मैं ये ऐड कर दूं कि ऐसा नहीं है कि israel ने बस एक लाइन बोली Erdogan के बारे में और ये चुप हो गए। israel इसके आगे एक्शन भी ले रहा है। israel ने ओपनली ये कहा है कि Erdogan हमास को सपोर्ट कर रहे हैं और इसीलिए israel ने जो अपने राजदूत हैं, डिप्लोमेट्स हैं, ये turkey से पुल आउट कर लिए हैं, वापस बुला रहे हैं इनको। और साथ ही साथ israel ये कह रहा है कि turkey के साथ जो भी हमारे Diplomatic Relations हैं हम इनको रीअसेस कर रहे हैं, देख रहे हैं हम कि turkey के साथ हमें रिलेशंस बना के रखने भी चाहिए या नहीं। क्योंकि जैसे यहाँ पे आप देख पाओगे टाइम्स ऑफ israel का आर्टिकल है, Erdogan ने अपना असली चेहरा दिखा दिया है, ये कहना है israel का। अब यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि मगर हाल ही में ऐसा क्या हो गया, israel तो gaza में बिजी है, अचानक से turkey जो आप कह लीजिए इनके नॉर्थ ईस्टर्न साइड को आता है ज्योग्राफिकली स्पीकिंग, तो अचानक से turkey के प्रति इतना ज़रा गुस्सा क्यों आ गया है israel का? तो डिस्कस करेंगे सारा टॉपिक, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि भारत बहुत ही जल्द वीजा सर्विस पार्शली, कुछ हद तक, थोड़ी बहुत जो वीजा सर्विस है ये रीस्टार्ट कर देगा किस कंट्री के साथ? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, फिलिस्तीन, israel, कनाडा या फिर नॉर्थ कोरिया। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। नाउ इस मैप में आप देख पाओगे जो भी हरे देश है ये israel को एज ए कंट्री मानते हैं। इंटरेस्टिंगली आप नोट करिए कि turkey भी israel को एक देश मानता है। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है। पाकिस्तान israel को नहीं एक्सेप्ट करता, सऊदी अरेबिया नहीं एक्सेप्ट करता, उसके अलावा इराक, कुवैत, ओमान, बहुत से देश, आई मीन यूएई ने मोस्ट रिसेंटली कुछ ही सालों पहले ये बात एक्सेप्ट कर ली थी कि israel नाम का देश है और हम उनके साथ डिप्लोमेटिक संबंध बढ़ाएंगे। बट turkey देखिए एक बहुत ही क्लेवर कंट्री है। जब israel इनिशियली बना था तभी से ना turkey ने रिलेशंस एस्टैब्लिश कर दिए थे israel के साथ। कुछ ही सालों में इन्होंने रिलेशंस एस्टैब्लिश कर दिए थे और ओवर द इयर्स turkey और israel का ट्रेड भी काफ़ी हद तक बढ़ा है। मगर हाल ही में Erdogan ने एक के बाद एक कुछ ऐसे काम किए हैं जिसकी वजह से israel की सरकार बहुत ज़्यादा गुस्सा है। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर यह आएगा कि अच्छा Erdogan ने ऐसा क्या कर दिया? वेल, पहली बात तो Erdogan ने यह कह दिया कि ये डिक्लेयर करेंगे israel को as a war criminal country.
और ऐसा नहीं है कि बस वादा कर दिया, इन्होंने ये कह दिया कि इस पर कार्रवाई ऑलरेडी turkey की सरकार ने स्टार्ट कर दी है। ये सब Erdogan ने कहा एक प्रो फिलिस्तीन रैली में। देखो, Erdogan एक बहुत ज़्यादा राइट विंग लीडर है turkey में, पॉपुलिस्ट लीडर है। और turkey में ना सिर्फ turkey है, एक्चुअली पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में आप देख लो, चाहे पाकिस्तान हो, turkey हो, जॉर्डन हो, चाहे एक बार को जो लीडर्स हैं ना वो न्यूट्रल रहे, मगर जो आम जनता है वो बहुत ज़्यादा प्रो फिलिस्तीन आपको मिलेगी। पैलेस्टाइन एक ऐसा इशू है जिसको लेकर ओआईसी कंट्रीज जो है, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन वाले जो देश हैं, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली फील करते हैं। जेरूसलम की आप अगर हिस्ट्री पढ़ेंगे, जेरूसलम किसके पास रहेगा, क्या ये क्रिश्चियन कंट्रीज के पास रहेगा या इस्लामिक रूलर्स के अंडर जेरूसलम रहेगा, इसी इशू को लेकर ना कई बार वॉर्स हुई हैं, क्रूसेड्स हुई, एक बहुत लंबी हिस्ट्री है। तो again since Jerusalem according to most Muslim countries Jerusalem फिलिस्तीन का पार्ट है, israel कहता है कि जेरूसलम इनको बिलोंग करता है, और सिंस यहाँ पर gaza के लोगों पे अत्याचार की बात की जा रही है, ये जो इशू है ना ये हर मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री में डिस्कस किया जा रहा है। और ऑब्वियसली turkey के लोग भी कह रहे होंगे कि इनका लीडर जो बहुत ज़्यादा एक राइट विंग लीडर है, ये israel के अगेंस्ट एक्शन क्यों नहीं लेता। तो Erdogan ने भी उसके रिस्पॉन्स में ये बोलना स्टार्ट कर दिया कि हाँ, israel को मैं एक वॉर क्रिमिनल कंट्री डिक्लेयर करवाऊंगा। ना ये करवा पाएंगे या नहीं कर पाएंगे वो अलग बात है, इन्होंने ऐसी स्टेटमेंट देनी स्टार्ट कर दी थी। उसके आगे इन्होंने ये भी बोला कि israel तुम कहाँ से आए, तुम ज्योग्राफिकली जहाँ पे बैठे हुए हो ये कहाँ से बैठ गए, तुम एक ऑक्यूपाइंग कंट्री हो, वेस्टर्न कंट्रीज ने तुमको बनाया है, मगर turkey का कोई कर्ज नहीं है तुम पर। ये सब बातें इन्होंने यहाँ पर कह दी। और साथ ही साथ जो पश्चिमी देश है, जो वेस्टर्न कंट्रीज है, उन पर भी निशाना लगाते हुए Erdogan ने यह कह दिया कि जो लोग यूक्रेन में सिविलियंस की डेथ के इशू पर रो रहे थे कि रशियंस यूक्रेनियंस को मार रहे हैं, ये बहुत गलत हो रहा है, वही लोग gaza में जो अत्याचार हो रहा है सिविलियंस पर उसको कंप्लीटली इग्नोर कर रहे हैं। तो जो स्टेटमेंट्स थी ना Erdogan की, ये बहुत ज़्यादा आप कह लीजिए चुभी हैं israel को। तो उसके रिस्पॉन्स में सीधा सीधा israel ने ये कहा है कि Erdogan एक सांप की तरह है, हमने एक टाइम पे ट्रस्ट किया था इनको, इनके साथ रिलेशंस बिल्ड किए थे, इनके साथ ट्रेड किया, बट अब हम इनको ट्रस्ट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आप एक सवाल पूछ सकते हैं, एक बात बताइए सर, पाकिस्तान का जो प्रधानमंत्री है वो ऐसी स्टेटमेंट नहीं दे रहा जैसा Erdogan का प्रेसिडेंट दे रहा है, इसका क्या रीज़न है? वेल, यहाँ पे ना एक जियोपॉलिटिकल एंगल भी आता है, ये मैं आपको बता चुका हूँ। israel हमास की जो वॉर है ना, इसमें कहीं ना कहीं जो आईमैक प्रोजेक्ट था, अगेन मैं बार बार इस पे आऊँगा, आईमैक प्रोजेक्ट रेवोल्यूशनरी आइडिया है, ठीक है, कि इंडिया, मिडल ईस्ट, यूरोप को हम को जोड़ देंगे एक कॉरिडोर से। तो turkey देखिए हमेशा से ना आईमैक के अगेंस्ट खड़ा हुआ था। turkey ने काफ़ी बार ये कहा था कि आईमैक आप israel से क्यों गुजार रहे हैं। turkey का मानना ये था कि अगर इंडिया को जोड़ना है यूरोप से, इन दी एंड देखिए बात घूम फिर के इंडिया की आती है, ठीक है, और ये बात कोई ऐसा नहीं है एरोगेंस से हम लोग कह रहे हैं, इंडिया ह्यूमंगस मार्केट है, इंडिया फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है। इंडिया से अगर आप यूरोप को जोड़ देते हो, यूरोप की ग्रोथ बढ़ेगी, इंडिया की ग्रोथ बढ़ेगी, और हर कोई चाहता है कि इंडिया के साथ ट्रेड उसका बढ़े। turkey का ये मानना है कि जो ये कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट बनेगा ना, आप इसको turkey से निकालो। इनका मानना यह है कि आप इंडिया से ये जो कॉरिडोर है यहाँ से सीरिया से निकाल के turkey से जोड़ो और उसके बाद इस्तानबुल के ज़रिए आप कनेक्ट कर दो यूरोप और इंडिया को। और turkey का कहना यह भी है कि हिस्टोरिकली यही रूट रहा है, इसी रूट से हिस्टोरिकली अलेक्जेंडर यूरोप से उतरा सीधा नीचे यहाँ पर मॉडर्न डे जो ईरान है यहाँ पर पहुंचा, फिर अफगानिस्तान मॉडर्न डे जो इंडिया है यहाँ तक पहुंच गया था। तो turkey का देखिए हमेशा ये कहना था कि आईमैक प्रोजेक्ट में israel की जो इंपॉर्टेंस है ये गलत है, ये जियोपॉलिटिकली turkey को हार्म करती है। तो कोई बड़ी बात नहीं है कि turkey आईमैक प्रोजेक्ट को रोकने के लिए भी आज के समय इनडायरेक्टली हमास को सपोर्ट कर रहा है और israel ये बात देख चुका है और इसलिए israel अब ये कह रहा है कि Erdogan एक सांप की तरह है, हमने गलती करी इन पर भरोसा करके। अब एक क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये भी आएगा कि क्या israel Turkey के अगेंस्ट मिलिटरीली कुछ एक्शन लेगा? वेल, देखो नहीं, ऑब्वियसली नहीं। turkey एक नेटो कंट्री है अभी के लिए, तो जब तक turkey नेटो का पार्ट है कुछ ऐसा होने नहीं वाला। हालांकि मैं मानता हूं कि turkey की जो पॉलिसीज़ हैं इनकी वजह से लंबे समय तक ये नेटो का मेंबर नहीं रहने वाला। आई I mean mean, मैं नहीं मानता कि आज से दस साल बाद भी turkey नेटो में रहेगा, कुछ बदलाव आएगा इवेंचुअली। बट uh, देखना होगा कि israel और turkey के रिलेशंस किस हद तक खराब होते हैं, क्योंकि again things are about to get very ugly in northern Gaza. तो इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ अपडेट्स आती हैं, उस पर मैं अपडेटेड वीडियो बाद में आपके लिए ले आऊंगा। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि इंडिया पार्शली किस कंट्री के साथ वीज़ा सर्विसेज रिज्यूम कर सकता है, इस पर रिपोर्ट्स का भी पब्लिश हुई हैं। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी कनाडा। यहाँ पे आप देख पाओगे कैनेडियन मिनिस्टर्स की तरफ से भी ये स्टेटमेंट आई है कि ये अच्छा साइन है, सारी वीज़ा सर्विस तो नहीं मगर पार्शली जो वीज़ा सर्विस है थोड़ी बहुत रिस्टोर हो सकती है in the coming few days. और unacademy के प्लेटफॉर्म पर मेरी कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस भी हैं, आप देखना चाहें देख सकते हैं। यहाँ पे PD10 code use करके जो क्लासेस हैं ये आप देख सकते हैं। कई टॉपिक्स होते हैं जिन पर मैं चैनल पे वीडियो नहीं बना पाता, तो वो यहाँ पे आपको मिल जाया करेगा। So enjoy these classes. Thank you, thanks for listening and as always may the gods watch over.